हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टु माई चैनल फ्रेंड्स आज हम सीखेंगे बहुत ही प्यारा खुशूरत सा डेजाइन प्रेंटर इसे आप जैन स्वेटर लेडी स्वेटर बच्चक स्वेटर किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कीजिए फ्रेंड्स यह देखिए एट की प्लस थ्री फंदा हमने इस्ट्रा लिया तो टोटल हमने यहां पर नाइंटीन फंदे लिये हुए हैं और यह डिजाइन जो है देखिए यहां से राइट साइट से स्टार्ट होगा तो फर्स्ट फंदा स्लिप करके पूरी सलाई को हमें ऐसे सीधा बुनना है शिर्फ यह पूरा कर लिजिए और आप से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर पहली बार आये हैं तो मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा बगल में बैल आइकन की घंटी उसे प्रेस करना ना भूलेगा जिससे कि हमारा नेस्ट वीडियो आपको तुरंद प्राप्थ हो सके और फ्र पूरी सलाई को उल्टा उल्टा भून करके कमप्रीट कर लेंगे तुह हमारा सेकेंड ड्रो बैक साइड कमप्रीट हो गया है अब देखिए फ्रेंट्स यहां से हमारा डिजाइन पैटर्न स्टार्ट होगा तो यह फश्ट रो है फश्ट फंदा स्लिप करेंगे ध्यान से देखिएगा आप देखिए इसके बाद एक जाली वाला वाला टालेंगे फिरदेखिए भाइन 52 गाला में टूर जाली डाला कि थ्रीक जाली डाला साँ फोर जाली डाला कि उप्रेंश- वान टू थ्री ये थ्री फंदों का हम वन कर देंगे ऐसे फिर यहां से देखे जाली डाल लाइं स्टार्ट करेंगे जाली डालेंगे वान जाली डाला टू जाली डालेंगे थ्री जाली डालेंगे फोर जाली डालेंगे फाइब यहां जाली डालेंगे और ये टू का वन कर करेंगे और वान साइड काय देश्टिच है तो यह मारा थार्ड रो कम्प्लीट हो गया फ्रेंड्स आप देखे यह फोर रो है फर्स्ट फंदा स्लिप करेंगे धागा पीछी अब देखे पूरी सलाई को हमें सीधा बुनना है यह देखे हमारे जाली वाला फंदा है इसको भ पूर है तो पूरी सलाई को फ्रेंड्स इस तरीके से आप सिधा बुन लीजिएगा बहुत ही सुन्दर और बहुत ही इजी साइड डिजाइन है देखे इसे भी हम सिधा बुन लेते हैं वन साइड का अडिश्टिच है इसे उल्टा बुन लेंगे तो फ्रेंड्स हमारा यह फोर रो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, देखे, 9 फंदे हमने बुन लिया है, अब यहां हम क्या करेंगे, 1, 2, और यह 3, 3, 3 फंदों का 1 कर देंगे, इसके बाद देखिए, 9 फंदे बुनेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, अब देखे, यह 2 फंदे, हमारे 2 का 1 हो जाएगा, और 1 साइड का एडिस्टीच है, तो फ्रेंड्स हमारा यह डिजाइन पार्टन का, 5 फिर रो कंप्लीट हो गया, अब देखे, यह 6 रो है, बैक सैड्स फंदा स्लिप करके, पूरी सलाई को हमें, ऐसे उलटा उलटा बुन देना है, इस तरीके से हम पूरी रों को इस तरीके से हम उल्टा उल्टा बुंते हुए कंप्लीट करेंगे तो मारा सीच्स रों कंप्लीट हो गया फ्रेंड्स अब देखे यह 7th रों है राइड साइड है फर्स्ट फंदा स्लिप करेंगे, अब देखें यह 2 का 1 करेंगे, देखें यहाँ पर 2 का 1 कर दिये हम, फिर देखें 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो देखें 1 फंदा यह साइड का डिश्टी से, टोटल हमारे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 फंदे दिजाइन के हो गए, अब यहाँ से सेकेंड डिजाइन का देखें, यह 3 का 1 करेंगे, आप देखें आपर, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, स्वरी, 7 फंदे बुनने हैं, फिर एधर हमें 2 का 1 कर देना है, वन साइड का डिश्टी से, यह 7 फंदे रो कंप्लीट हो गया फ्रेंड्स, आप देखिए, यह 8 फंदे हैं बैक साइड, फंदा स्लिप कर गेंगे, और पूरी सलाई को हमें ऐसे, उल्टा उल्टा बुन करके कंप्लीट कर लेना है, देखिए, बहुत ही इजी और बहुत ही आसान सा डिजाइन है, इसका लुक लेकिन बहुत ही प्यारा सा है, तो फ्रेंड्स, इसे आप ट्राइ करना चाहते हैं, तो एक बार जरूर बनाएं, तो फ्रेंड्स, 8 फंदा स्लिप करेंगे, आप देखिए ये, 2 का 1 यहां से करेंगे, फिर जाली डालेंगे, फिर देखिए, 1, जाली डालेंगे, 2, जाली डालेंगे, 3, जाली डालेंगे, 4, जाली डालेंगे, 5, अब इसके बाद जाली डालेंगे बाद, देखिए, 1, 2, 3, 3 फंदों का 1 करेंगे, फिर देखिए, जाली डालेंगे, One जाली डालेंगे Two जाली डालेंगे Three जाली डालेंगे 4 जाली डालेंगे 5 जाली डालेंगे और ये Two का One करेंगे और One साइड का आड़िश में तो आज़ी दिसे तो दोएख़, हैमने इस्टार्ट करके आपको बता दिया है आप यही वंसे लेके आप 8 रो रीपीट करते जाएंगे श्वारी ये 2 रो बेसिक रो आप समझ लिजे है यहां से आपका हो गया तो ये 6 रो ही की डिजाइन है तो वंसे लेके 6 रो रिपीट करते जाएंगे तो पूरी डिजाइन देखे फ्रेंटिस तरीके से बन का रहाएगी तो आप इसे बनाइए आपको डिजाइन अच्छी लगी हो तो मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो कर दो आपको अच्छा लगी हो ठापको अच्छा लगी हो